Hello everyone, I am Virendra Kumar Machhiya. Welcome to my channel. सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं लेकर आया हूँ सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स जो हैं वो फिटर वाले, उनके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में हम पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, पेंच पेंच टाइटनिंग औजार, है ना, screw and tightening tools. तो ये चैप्टर है, इसमें आपको screw, उनके मटेरियल और कहाँ लगाए जाते हैं, है ना, टाइटनिंग प्रोसेस, इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो हम उन क्वेश्चंस का रिव्यू लेंगे। आप ये वीडियो देखने से पहले इस चैप्टर का जो समरी है वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, है ना। पूरा चैप्टर पढ़े ना पढ़े पर समरी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समरी में जो है इम्पोर्टेंट बुलेट पॉइंट्स मिल जाएंगे आपको, जिससे कि आपको क्वेश्चन को समझने में आसानी होगी। तो चैप्टर शुरू करते हैं। सेकेंड ईयर FITTER THEORY का ये चैप्टर है। तो स्टार्ट करते हैं multiple choice question. Question number one. पहला क्वेश्चन जो दिया है आपका, वो पूछा गया है कि screw को किस धातु से बनाया जाता है। तो देखिए, ऑप्शन ए है आपका पीतल, ऑप्शन बी अलौह धातु, option C mild steel, option D उपरोक्त सभी। तो देखिए, पीतल का जो है वो screw बनता है, ठीक है, सही बात है। अलौह धातु जो है उसका भी screw बनता है। अलौह जैसे आपकी जिनमें आयरन कंटेंट्स नहीं होते हैं, जैसे कि गोल्ड हो गया, है ना, और सिल्वर हो गया, चांदी, सोना चांदी हो गया, है ना, और तांबा हो गया। ये जो ऐसी धातु हैं जिनमें लोहा नहीं होता, ये प्योर मेटल होते हैं, है ना, तो अलौह बोला गया है इनको। इसमें भी आपका जो screw है वो बनाया जाता है इस मेटल का। नेक्स्ट आपका माइल्ड स्टील। माइल्ड स्टील के तो screw बनते ही बनते हैं कॉमनली, और बहुत ही चीप कॉस्ट पे अवेलेबल होते हैं शॉप्स पे, हार्डवेयर की शॉप पे, है ना। तो पीतल का भी बनता है, अलौह का भी बनता है और माइल्ड स्टील का भी बनता है। तो आपका ऑप्शन जो आएगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मशीन screw को कब प्रयोग में, कब प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है जब असेंबली में नट का प्रयोग नहीं करना हो, ऑप्शन बी मशीनी पार्ट को कसने के लिए, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो देखिए, मशीन screw को कब प्रयोग किया जाता है?
आ, ऐसा है कि देखिए ऑप्शन तो इसके दोनों सही हैं, ए और बी। कैसे कि मशीनिंग पार्ट को कसने के लिए जब असेंबली में नट का प्रयोग नहीं करना हो तब ही हम screw का प्रयोग करते हैं। अच्छा, screw में और बोल्ट में मैं आपको बेसिक डिफरेंस बता दूँ कि जो आपका screw होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, है ना, जिसमें आपकी थ्रेड होती है और एक टिप होती है। और जो बोल्ट होता है आपका, वो बोल्ट ना बड़ा ही बोल्ड होता है, उसका हेड ही अलग दिख जाता है कि हेक्सागोनल हेड है, हैं उसका जो शैंक वाला भाग है उसमें थ्रेड अलग होती है और नीचे का जो हिस्सा होता है फ्लैट होता है, ठीक है। इसमें जो होती है वो टिप होती है, टिप मतलब या पॉइंट। तो ये बेसिक हिस्सा है आपके screw का और बोल्ट का, ये पहचानने का तरीका है। ये आपका screw है और ये आपका बोल्ट है, ठीक है। तो दूसरे का ऑप्शन हो जाएगा सी, है ना। मशीन screw का प्रयोग करते हैं तभी प्रयोग करते हैं जब मशीन पास पार्ट को कसने के लिए, जब असेंबली में नट का प्रयोग नहीं करना हो, ठीक है, option number C. Next question आपका, हल्के कार्यों में कौन से screw का प्रयोग होता है? तो देखिए हल्के कार्यों में आपका ऑप्शन ए है grub screw, option B thumb screw, option C है हेक्सागोनल screw, ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो ग्रब screw तो देखिए ग्रब screw अंदर की तरफ लगता है, है ना, और काफ़ी टाइट फिटिंग होती है इसकी, एकदम इतना शेल शेल टाइप की फिटिंग होती है जैसे कि मतलब वहाँ पे screw के मूवमेंट की सिर्फ रोटेशनली स्पेस होती है, है ना, बाकी मूवमेंट की screw की कोई भी जगह नहीं होती है, ना उसके हेड के लिए प्रॉपर स्पेस होता है। नेक्स्ट आपका थंब screw. थंब screw ऐसा होता है जैसे कि थंब, थंब मतलब होता है अंगूठा, अंगूठे से ऑपरेट किया जाने वाला screw, है ना। नेक्स्ट आपका हेक्सागोनल screw. हेक्सागोनल screw जो होता है उसका हेड जो होता है वो आपका हेक्सागोनल होता है, षड्भुज आकार का, और वो बोल्ट नहीं होता, ध्यान रहे, वो आपका होता screw ही है, और उसमें भी एक आखिरी में ऐसी टिप दी होती है। ये आपका हो गया हेक्सागोनल screw, ये आपकी थ्रेड है। तो हल्के कार्यों में आपका थंब screw यूज़ होता है। क्यों? क्योंकि थंब screw जो होता है वो जब हल्का कार्य कर रहा है तो हल्के से ऑपरेट भी होगा, और हल्के से ऑपरेट होने के लिए भैया पाना, प्लायर या किसी अदर टूल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप उसे ईजिली अंगूठे से, हाथों से, उंगलियों से आप उसे ऑपरेट कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो गया आपका बी, थंब screw.
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। ग्रब screw का इस्तेमाल किस सेट screw के समान होता है? ऑप्शन ए सेल्फ टैपिंग सेट के समान, ऑप्शन बी हैमर ड्राइव के समान, ऑप्शन सी हेक्सागोनल सॉकेट के समान, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो देखिए सेल्फ टैपिंग सेट मतलब होता है खुद से थ्रेड बनाने वाला या खुद से थ्रेड मार्क खींच देने वाला। हैमर ड्राइव का मतलब होता है हैमर की तरह धक्का, झटका या सडन पावर दे, सडन फोर्स लगाने वाला। तो ये भी गलत है, ए भी गलत है, ए और बी दोनों गलत हो गए। Option C hexagonal socket set, तो ये आपका सही जवाब है। नेक्स्ट है आपका लकड़ी के कार्यों में कौन से screw प्रयोग होते हैं? ऑप्शन ए है थंब screw, ऑप्शन बी है वुड screw, ऑप्शन सी है वर्गाकार हेड screw या ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो देखिए थंब screw का तो मैंने बता दिया हल्के पर्पस के लिए, है ना, हल्का पर्पस लकड़ी में भी हो सकता है, हाँ सही बात है। वुड screw, वुड मतलब होता है भैया, वुड का मतलब ही होता है लकड़ी, है ना, और वर्गाकार का मतलब होता है स्क्वायर। इसकी तो बात ही अलग है, इसको पढ़ेंगे अभी आगे, आगे समझाऊंगा मैं स्क्वायर हेड को। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपके वुड screw. वुडन screw जो होते हैं लकड़ी के काम में वुडन screw यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा ना। नेक्स्ट आपका असेंबली को बार बार हटाने और फिट करने में कौन से screw प्रयोग किए जाते हैं? <coughs> यहाँ पे आए देखिए ऑप्शन है त्रिभुजाकार, option B self tapping, option C आयताकार। असेंबली को बार बार हटाने और फिट करने के लिए आपके ट्रायंगुलर screw मतलब त्रिभुजाकार हेड screw नहीं यूज़ किए जा सकते हैं, है ना, क्योंकि ट्रायंगुलर screw जो होते हैं वो टिपिकल स्पेस और जो होती है आ, मतलब यूनिक पार्ट की असेंबली की जाती है जहाँ पे, और टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। इंजीनियरिंग की बात होगी, बहुत डिटेल वाली बात है, वहाँ ट्रायंगुलर हेड screw यूज़ किया जाता है। सेल्फ टैपिंग screw जो होते हैं वो खुद से थ्रेड बनाने वाले screw होते हैं, है ना, जहाँ पे थ्रेड नहीं भी हो, सॉफ्ट मेटल में जैसे एल्यूमिनियम में आप फिटिंग कर रहे हैं, है ना, या कोई सॉफ्ट और मेटल है, टीन का काम कर रहे हैं या वुडन का काम कर रहे हैं, जैसे अलमारी अलमीरा में आप काम कर रहे हैं, तो उसमें सेल्फ टैपिंग screw का काम चल जाएगा, है ना। नेक्स्ट आपका आयताकार हेड screw इसलिए क्योंकि आयताकार जो होता है वो रेक्टेंगुलर हेड screw होते हैं, थोड़े लंबे इस टाइप के, इनमें बार बार फोर्स को झेलने की, रिलीज़ करने की कैपेसिटी होती है, है ना, इसलिए ये आयताकार हेड screw उपयोग किए जाते हैं डिसेंबल और असेंबल करने के लिए किसी पार्ट को, क्योंकि इनके हेड जो है वो जल्दी घिसते नहीं हैं, बार बार यूज़ करने के बाद भी आप इन्हें इन्हें टाइट और लूज़ कर सकते हैं ईजीली। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पतली और नरम धातुओं के लिए कौन से screw प्रयोग किए जाते हैं? तो देखिए, पतली और नरम धातु के लिए ऑप्शन ई ए है self piercing screw, option B है square head screw, option C है दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो कोई नहीं तो हट जाएगा यहीं से। अब बात करते हैं ऑप्शन सी की, दोनों। तो self piercing screw, self threading screw दोनों एक ही बात होती है, दोनों में उन्नीस बीस का अंतर होता है बस, है ना। और square head screw, square head screw का मैंने आपको अभी यूज़ बताया कि हैवी पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं और बार बार आप इसे यूज़ कर सकते हैं लूज़ करने के लिए, टाइट करने के लिए, है ना, ताकि आप असेंबली को ईजिली जोड़ सकें और खोल सकें। बचता क्या है आपका सेल्फ पियर्सिंग screw. तो ऑप्शन ए आपका सही जवाब हो जाएगा सेल्फ पियर्सिंग screw, है ना। सेल्फ पियर्सिंग और सेल्फ थ्रेडिंग दोनों लगभग लगभग समान होते हैं, फिर बोल रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, मशीनिंग की गई सतह को, क्वेश्चन पहले दिखा दूँ पूरा। हाँ, मशीनिंग की गई सतह को जांचने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो भैया मशीनिंग की गई सरफेस जो है, नहीं, अति शुद्ध बनाने के लिए बोल रहे हैं यार, गलत क्वेश्चन पढ़ लिया, सॉरी। तो क्वेश्चन नंबर एट है, मशीनिंग की गई सतह को अति शुद्ध बनाने के लिए क्या किया जाता है? Option A grinding, option B milling, option C filling, option D scraping. तो ग्राइंडिंग तो करते ही है, है ना, बट ग्राइंडिंग के जो ग्राइंडिंग मॉलिक्यूल्स हैं, एब्रेसिव ग्रेन्स जिन्हें कहा जाता है, वो जो है वो कुछ ना कुछ निशान छोड़ जाते हैं, क्योंकि ग्राइंडर जो होता है वो बहुत हाई आरपीएम पे घूमता है, है ना। मटेरियल फिनिश करने के साथ साथ वो मटेरियल को छील भी देता है कभी-कभी, है ना। और मिलिंग जो होती है वो आपकी मटेरियल रिमूविंग होती है, है ना, वो रोटेटिंग टूल के द्वारा मेटल को छीलती चली जाती है। ग्राइंडर जो होता है वो फिनिशिंग टूल होता है, मिलिंग जो होता है वो कटिंग ऑपरेशन होता है। फिलिंग मतलब होता है भरना, खाली स्पेस को भरना, है ना। ये तीनों तो नहीं होंगे। स्क्रैपिंग होगा, क्यों होगा? क्योंकि स्क्रैपर में बहुत ही फाइन एज वाला कटिंग ब्लेड यूज़ किया जाता है, जिसे इंक्लाइंड करके जब मेटल के ऊपर स्लाइड करते हैं, है ना, तो मेटल में से जो भी उसकी सरफेस की डिफेक्टिवनेस होती है वो निकल जाती है। मटेरियल जो होता है वो ज़्यादा चिकना होता है, जिसे कहते हैं अति शुद्ध। तो एट का आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, समतल सतह को जांचने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो गेज का, वही कौन से गेज का? पहला ऑप्शन तो यही गलत हो गया है ना, गेज कई प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट है आपका माइक्रोमीटर का। तो माइक्रोमीटर जो होता है वो आपका ऐसा प्रिसीजन टूल है जिसके द्वारा आप डाया, थिकनेस, है ना, या कोई ऐसी डायमेंशन नाप सकते हो जो बाहरी तरीके से लेनी हो, ठीक है। सतह तो भाई ऐसी होती है कि उसका कोई डायमेंशन ही नहीं सतह का, चौड़ी है, लंबी है, आयताकार है, है ना। नेक्स्ट आपका सरफेस प्लेट का, या डी है किसी का नहीं। तो सरफेस प्लेट जो है वो फ्लैट सरफेस को जांचने के लिए उपयोग में ली जाती है।
आप सरफेस प्लेट के ऊपर रख कर किसी भी जैसे जॉब को रखेंगे, मान लीजिए ये फिटर के स्टूडेंट लोग ने जॉब बनाया ये, है ना, mild steel M S flat का ये जॉब बनाया किसी डायमेंशन का, ये दिख रहा होगा आपको कैमरे में, ये बनाया। अब इसकी ये वाली एज जो है ये मान लीजिए सही नहीं है, है ना, ये वाली एज नीचे वाली, और अगर आप इसे सरफेस प्लेट पर रखेंगे तो ये ना या तो सामने की तरफ गिर जाएगी या पीछे की तरफ गिर जाएगी। क्यों? क्योंकि सरफेस प्लेट जो है आपकी कहाँ गई, ये सरफेस प्लेट जो है ये आपकी एकदम सपाट है, समतल है। आप उस पर अगर 180 डिग्री का कोण है सरफेस प्लेट पे दोनों तरफ किसी बिंदु को आप लेते हैं, आप उस पर अगर इसको रखेंगे तो अगर ये फ्लैट होगी पूरी तरह तो ये सरफेस प्लेट पर टिकी रहेगी, नहीं तो ये अगर फ्लैट नहीं हुई इसकी एज तो ये गिर जाएगी, साइड जिसे कहते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका समतल सरफेस को चेक करने की दूसरी क्रिया में किसे प्रयोग करते हैं? Option A micrometer, option B vernier caliper, option C dial test indicator, option D gauge. Gauge फिर गलत हो गया यहाँ पे। गेज बहुत सारे होते हैं, वायर गेज होता है, स्नेप गेज होता है, प्लग गेज होता है, रिंग गेज होता है, है ना, बहुत सारे गेजेस होते हैं। तो ये गेज बता रहा है सिर्फ बस। माइक्रोमीटर जो होता है वो भी नहीं होगा, वर्नियर कैलिपर ये भी नहीं होगा, दोनों प्रिसीजन टूल है। बचा क्या आपका सी डायल टेस्ट इंडिकेटर, तो सही जवाब हो गया। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं, वीडियो बड़ी लंबी हो रही है, थोड़ा पेशेंस रख के देखिएगा वीडियो, तभी आपको एक्सप्लेनेशन के साथ क्वेश्चन समझ में आएंगे। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे, एटीन क्वेश्चन करेंगे आज बस। नेक्स्ट आपका, किसी भी गोलाई वाली भीतरी सतह को जांचने के लिए शुद्ध साइज में तैयार शाफ्ट के ऊपर चारों ओर किसे लगाया जाता है? ऑप्शन ए है प्रिसिशन ब्लू, ऑप्शन बी है केमिकल, ऑप्शन सी है तेल, ऑप्शन डी है ग्रीस। भाई गोलाई वाली भीतरी सतह को जांचने के लिए शुद्ध साइज में तैयार शाफ्ट के ऊपर चारों ओर आपका केमिकल लगाया जाएगा, प्रिसिशन ब्लू नहीं लगा सकते, है ना, नीला थोथा जैसे कहते हैं वो नहीं, प्रिसिशन ब्लू नहीं लगाया जाता। तेल नहीं लगाया जाता क्योंकि तेल तब लगाते हैं जब आपका या तो लुब्रिकेशन करना हो या कूलिंग करना हो इंटरनली मशीन के हीटिंग पार्ट्स की, है ना, गियर वगैरह की, या कुछ आपको जंग से बचाना हो, अभी अभी आपने मटेरियल बनाया हो, इसके लिए तेल यूज़ करते हैं। ग्रीस भी यूज़ नहीं करते क्योंकि ग्रीस जो है सेमी सॉलिड लुब्रिकेंट में आता है। तो आपका हो जाएगा आंसर बी सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वेल्डिंग, ब्रेजिंग तथा खालिस्तान फास्टनर का उदाहरण है। फास्टनर मतलब होता है जो फास्टली किसी चीज़ को जोड़ दे, ठीक है, परमानेंट नॉन परमानेंट बात की बात है।
तो इसमें देखेंगे वेल्डिंग और ब्रेजिंग, ऑप्शन ए अस्थाई, ऑप्शन बी अर्धस्थाई, ऑप्शन सी अस्थाई, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो देखिए स्थायी तो है, ठीक है, वेल्डिंग जो होती है वो स्थायी होती है, पर इसके साथ एक और चीज़ जुड़ गई है, ध्यान दें, ब्रेजिंग। तो ब्रेजिंग जो होती है भैया वो आपकी गैस से होती है, है ना, फ्लेम से होती है, गैस की फ्लेम से होती है, और हाई टेम हाई टेम्परेचर वाली फ्लेम होती है वो, वाइट रंग की, वाइट और स्काई ब्लू रंग की, है ना। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए स्थायी। क्यों? क्योंकि अर्धस्थायी मतलब होता है आधी, आधी परमानेंट, हाफ परमानेंट। अस्थायी मतलब होता है नॉन परमानेंट, और डी तो छोड़ ही दो, है ना, दोनों अलग अलग चीज़ों साथ कैसे हो सकती है, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। वेल्डिंग और ब्रेजिंग, वेल्डिंग माइल्ड स्टील में होती है, है ना, और ब्रेजिंग जो होती है स्टेनलेस स्टील में होती है। जैसे घर के आपका जो सीढ़ी वीढ़ी वगैरह बनाते हैं तो उसमें जो बाउंड्री रहते हैं स्टेनलेस स्टील की, उसमें वेल्डिंग ना होकर उसमें ब्रेजिंग होती है, चमकती जिसमें जंग नहीं लगता है। ध्यान दें इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सोल्डर एक खालिस्तान फास्टनर है। तो देखिए सोल्डर जो होता है वो आपका इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स जो वर्क होता है उसमें वायर को चिप पे, वायर को प्लेट पे या वायर को किसी भी दूसरे वायर से जोड़ने के लिए, चाहे वो उसी मेटल का हो या दूसरी मेटल का हो। जैसे मान लीजिए कॉपर और आप एल्यूमिनियम की दो वायर की जो जॉइंट बना रहे हैं ना, तो उस जॉइंट पे आपका सोल्डिंग अगर होगा तो वो पक्का हो जाएगा, बढ़िया कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी वहाँ की, है ना। रांगा यूज़ होते हैं उसमें, सोल्डिंग वायर यूज़ किया जाता है, रांगा यूज़ किया जाता है, तो वो आपका अच्छा पक्का जोड़ बन जाता है। पर पक्का तब तक बनता है जब तक कि वो टेम्पर्ड होकर पिघलाया नहीं जाता, है ना, वापस आयरन, सोल्डिंग आयरन से। तो वो अस्थाई तो नहीं होता है, स्थायी होता है, पर पूरी तरह स्थायी भी नहीं होता वो, इसलिए उसका जवाब हो जाएगा अर्धस्थायी। तो ऑप्शन डी जो है वो तो पूरी तरह हट गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। मशीन पार्टों को एक साथ जोड़ने के लिए जो साधन प्रयोग किए जाते हैं उन्हें खालिस्तान कहते हैं। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए है आपका अर्ध फास्टनर्स, ऑप्शन बी है फास्टनर्स, ऑप्शन सी है फास्टनर्स सहित, फास्टनर रहित है सॉरी, और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो देखिए अर्ध फास्टनर मतलब होता है हाफ फास्टनर्स, ऐसी कोई चीज़ तो होती नहीं है, है ना। बी है फास्टनर्स, सी है फास्टनर्स रहित, रहित मतलब बिना फास्टनर के, और उपरोक्त सभी तो होगा ही नहीं। तो मशीन पार्टों के साथ जोड़ने के लिए साधन प्रयोग किया जाता है उन्हें फास्टनर्स कहते हैं। Option number B is right answer.
फाउंडेशन बोल्ट फर्श व मशीन के खालिस्तान में फिट होते हैं। तो देखिए भैया, फाउंडेशन का मतलब ही होता है आधार से शुरुआत, है ना। जो नींव होती है उसे फाउंडेशन कहते हैं। बोलते हैं ना, हमारे मकान का फाउंडेशन डल चुका है, है ना, अब हम काम बंद नहीं करेंगे। ये फाउंडेशन का मतलब होता है नींव। तो नींव के जो बोल्ट है भैया वो ज़मीन में ही डलेंगे, नीचे की तरफ डलेंगे, ऊपर हवा में तो लटकेंगे नहीं ना, हवा में डलेंगे वो। तो पहला ही आंसर इसका सही हो जाएगा आधार। समांतर मतलब पैरेलल, आधार मतलब बेस, ऊंचाई मतलब हाइट, उपरोक्त सभी मतलब ऑल। तो फाउंडेशन बोल्ट जो होता है वो बेस में डलते हैं। किसके बेस में? मशीन के बेस में फिट होते हैं। और बेस जो होता है वो ज़मीन पर रखा हुआ होता है। आधे बोल्ट ज़मीन में फिट होते हैं ग्राउटिंग के ज़रिए, और आधे बोल्ट जो होते हैं वो मशीन में फिट होते हैं। तो बोल्ट पहले लगा दिए जाते हैं, फिक्स कर दिए जाते हैं, उनके ऊपर मशीन को उठा के, कहाँ से, ओवरहेड क्रेन से उठा के रखा जाता है, और फिर वो बोल्ट जब मशीन के पुर्जों से आर पार हो जाते हैं तो उन्हें कस दिया जाता है, है ना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाफ्ट एवं पुली की फास्टनिंग हेतु खालिस्तान प्रयोग करते हैं। Option A cotter, option B pin, option C key, option D spring. Cotter तो हो नहीं सकता क्योंकि कॉटर जो होता है वो आपका कपलिंग डिवाइस है, जस्ट कपल करने के लिए, ठीक है। Cotter, knuckle joint, cotter joint, cotter and sleeve and cotter, ये सब। नेक्स्ट आपका पिन। पिन तो भैया ऐसा है कि शाफ्ट और पुली जब हाई टॉर्क से घूमती है तो पिन को कहाँ कहाँ निकाल के फेंकेगी हाई आरपीएम पे, हाई टॉर्क पे, पता ही नहीं चलेगा, दिखेगी भी नहीं। नेक्स्ट आपका की। की जो होती है वो इस प्रकार की होती है, एक खांचा नुमा मेटल का टुकड़ा होता है जो आपका लग जाता है शाफ्ट में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हो गया। अरे यार दिखाई नहीं, सॉरी। ऑप्शन नंबर सेवन है, सेवनटीन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। भारी इंजीनियरिंग कार्यों के लिए खालिस्तान रिवेट का प्रयोग होता है। इसको मैं थोड़ा पीछे कर लूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन रिपीट कर देता हूँ एक बार। शाफ्ट एवं पुली की फास्टनिंग हेतु खालिस्तान प्रयोग करते हैं, कॉटर, पिन, की और स्प्रिंग, है ना, ये ऑप्शन थे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा की। ओके, ये की मैंने बना के दिखा दिया आपको। शाफ्ट में लगती है, कैसे लगती है? शाफ्ट में आधा सिरा जो है, आधा नहीं, की का आधा सिरा शाफ्ट में होता है और आधा सिरा जो है आपका हब में होता है, जिससे शाफ्ट आपकी जो है वो आधी पुली में लॉक हो जाती है और आधी की में लॉक हो जाती है। इस प्रकार से दोनों जो है आपस में लॉक होते हैं। अब शाफ्ट के ऊपर चाहे पुली लगे या आपका हब लगे, कुछ भी लगे रोटेटिंग डिवाइस, शाफ्ट जो होती है वो अपने ऊपर रोटेटिंग डिवाइस को की के ज़रिए लॉक कर लेती है।
ठीक है, तो रोटेशनल प्रॉपरली घूम होते रहता है। नेक्स्ट है आपका भारी इंजीनियरिंग कार्यों के लिए खालिस्तान रिवेट का प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करेंगे। भारी इंजीनियरिंग कार्यों के लिए ऑप्शन है pan head rivet, option B snap head rivet, option D conical head riveting, option D कोई नहीं। तो इसमें आपका हो जाएगा option A pan head rivet. क्यों बताता हूँ। पैन हेड रिवेट जो होती है उसका जो डायमेंशन होता है थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। स्नैप हेड रिवेट जो होती है वो सिंपल होती है, ऐसी ना, पंखे के ब्लेड में लगी होती है कुछ ऐसी। ये स्नैप हेड यहीं तो बनी है स्नैप हेड, है ना। कोनिकल हेड रिवेट जो होती है वो आपकी थोड़ी कोनिकल शेप में होती है और उसकी हाइट ज़्यादा होती है उसके हेड की, है ना। और कोई नहीं तो ऑप्शन हटा दीजिए, सेवनटीन का ऑप्शन जाएगा ए। नेक्स्ट एंड आखिरी क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन सा काउंटर संक हेड screw है? ऑप्शन ए है आपका ये वाला डायग्राम, ऑप्शन बी है ये, ये तो अभी अपनी स्नैप हेड रिवेट है, option D counter sunk, option, option C counter sunk, option D जो है ये आपका राउंड स्क्वायर हेड रिवेट है, है ना। तो देखिए काउंटर संक जो है इसमें से आपकी सी रिवेट है, क्योंकि काउंटर संक ये भी नहीं है, है ना, ये स्क्वायर हेड रिवेट है, ये राउंड स्क्वायर हेड रिवेट है, है ना। स्क्वायर हेड कह लीजिए या रेक्टेंगुलर हेड कह लीजिए, इसका हेड जो है वो सपाट है, ठीक है। तो ये हो गई स्नैप हेड, ये हो गई स्क्वायर हेड, स्क्वायर या रेक्टेंगुलर, ये हो गई राउंड स्क्वायर हेड, बची कौन सी? सी। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। इसमें एक सिक्सटी नंबर क्वेश्चन आप देख नहीं पाए उसके लिए सॉरी, क्योंकि मेरा ध्यान एक्सप्लेनेशन पे था, है ना, मैं कैमरे में देख नहीं पाया, तो आप थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा। तो नेक्स्ट मैं अपलोड करूँगा वीडियो इसकी, अगला चैप्टर जो होगा FITTER THEORY 2nd year का, है ना। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और क्वेश्चन लगाते रहिए, है ना, क्योंकि एग्ज़ाम नज़दीक है सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स। ओके, चलिए गुड बाय।